आज हम बात करने वाले हैं option selling की एक strategy के बारे में। बाय the वे ये पहला strategy का video होने वाला है। इससे पहले पांच options की वीडियोस आ चुके हैं जो एक प्लेलिस्ट के रूप में ऊपर आपको आई बटन पे और पिन कमेंट पे मिल जाएगा। आज का video है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और मैं हूं बहुत ज्यादा एक्साइटेड क्योंकि जो आज की strategy है ना, जब मैं एक्चुअल मार्केट में जाके काम करता हूं ना, मिनिमम 50% ऑफ द टाइम मैं इसी strategy को यूज करते हुए काम करता हूं। मतलब one of the most important strategy and one of the most simple to use strategy and एक ऐसी strategy जो हर एक aggressive, defensive and even moderate investor के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। चलिए डिस्कस करते हैं। सीधा चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और एक एक पॉइंट समझते हैं मेरी फेवरेट strategy के बारे में। फाइनली अब हम आ चुके हैं स्क्रीन के ऊपर और मेरी पर्सनल फेवरेट strategy को डिस्कस करेंगे। ध्यान से समझिएगा इस कंप्लीट strategy को एंड तक, बहुत सिंपल होगी, पर कई बार क्या होता है सिंपल strategy को भी बिकॉज हम ढंग से नहीं समझते, ढंग से अप्लाई नहीं कर पाते और बाद में strategy बैकफायर कर जाती है। तो एंड तक इस कंप्लीट video को देखना मत भूलिएगा और लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे पता चल जाए कि ऐसे डिटेल्ड वीडियोस में भी आपको मजा आता है। Strategy का नाम जानने से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे पहले इस सीरीज में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं option selling की स्ट्रैटेजीज। अब मैं option selling को क्यों कवर करूंगा? बिकॉज option selling में आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में रहता है। Option selling आपके लिए हमेशा बेटर रहती है, जिसके ऊपर हम ऑलरेडी डिटेल video बना चुके हैं इस सीरीज में। क्या हम ऑप्शन बाइंग को कवर नहीं करेंगे? करेंगे, पर बिल्कुल एंड में, टुवर्ड्स द एंड हम कुछ ऐसी सीक्रेट आपके साथ ऑप्शन बाइंग की स्ट्रैटेजीज को भी कवर करेंगे कि आपको मजा आ जाएगा। पर पहले option selling जो आपके फेवर में है, जो आपके लिए सबसे मेजर काम आने वाली है, उसे कवर करते हैं। पहली strategy का नाम है covered call strategy. कहना क्या चाहता है उसे समझते हैं नाम से, एग्जाम्पल से समझेंगे बाद में, पहले नाम को क्लियर करते हैं। कॉल मतलब जिस ऑप्शन को हम सेल करने वाले हैं वो होने वाला है हमारे लिए कॉल। ऑप्शन को सेल करने से पहले हमें कवर करना पड़ेगा उस ऑप्शन को जो हम कवर करेंगे किसी ना किसी एसेट के थ्रू। अब एसेट्स क्या हो सकते हैं? सपोज करते हैं आप किसी स्टॉक को covered call की strategy में यूज करना चाहते हैं तो स्टॉक आपके लिए बेस एसेट हो जाएंगे। अगर आप इंडेक्स को यूज करना चाहते हैं और covered call की strategy उसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो या तो आपके लिए इंडेक्स हो जाएगा, वरना उसका प्रॉक्सी एट टाइम्स आप म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो को भी बेस बना के covered call की strategy यूज कर सकते हैं। आपको इच्छा है कि covered call की strategy आपको यूज करना है, सपोज करते हैं क्रिप्टोज में, तो क्रिप्टो को एज एन एसेट आपको बनाना पड़ेगा बेस में। ये हो गई है covered call की strategy का नाम को सिंप्लीफाई किया है। और जैसे आपको पता चला कि strategy के दो लेग होने वाले हैं, पहला लेग होगा एसेट का और सेकेंड लेग होगा कॉल का। नहीं भी समझाना तो टेंशन मत लीजिए, एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। एग्जाम्पल लेंगे हमारा फेवरेट एसबीआई का। सपोज करते हैं आप एसबीआई को बाय करना चाहते हैं 500 रुपीज में, बिकॉज 500 हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है एसबीआई में, तो हमने एसबीआई को 500 रुपीज में बाय किया। कितना बाय किया?
जब भी आप कभी भी ऑप्शंस में काम करते हैं आपको लॉट के अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा। यहां पे हर एक शेयर का या हर एक इंडेक्स का एक लॉट होता है। जैसे एसबीआई का 1500 शेयर्स का एक लॉट है तो हमें 1500 शेयर्स बाय करने पड़ेंगे। 500 रुपीस मेरा प्राइस था जिसपे मुझे बाय करना था, तो मैंने 1500 शेयर 500 रुपीस पे बाय कर लिए। मेरे मन में टारगेट है कि जैसे ही अपने पहले रेजिस्टेंस 550 रुपीस पे पहुंचेगा ये स्टॉक, मुझे यहां पे एग्जिट लेना है और प्रॉफिट बुक करना है। पर मुद्दे की बात यह है कि क्या इमीडिएटली स्टॉक 550 रुपीस तक पहुंच रहा है? ऑब्वियसली नहीं। कई बार स्टॉक को 550 तक पहुंचने के लिए कुछ दिन, कुछ हफ्ते, कुछ महीनों तक भी लग सकता है अपने टारगेट तक पहुंचने के लिए। इसीलिए जब तक आप अपने स्टॉक में अपने टारगेट तक नहीं पहुंच रहे, क्यों ना कुछ एडिशनल इनकम कर ली जाए। और एडिशनल इनकम करी जाती है हमारी इस कंप्लीट strategy के सेकेंड लेग से, जो होता है कि हमने आउट ऑफ द मनी जाके अपने टारगेट के पास का कॉल सेल कर दिया। पहले हमने पोर्टफोलियो बनाया जो हो गया हमारे स्टॉक का जिसे हम बाय करना चाहते थे। फिर उसी स्टॉक में जो हमारा टारगेट था उसके पास जाके हमने, अभी मार्केट में दस रुपए चल रहा है इसी एसबीआई के कॉल का, तो फाइव फिफ्टी रुपीस के कॉल ऑप्शन को हमने सेल कर दिया। जब तक एसबीआई 550 नहीं पहुंचता, सपोज करते इस महीने पहुंचा ही नहीं, तो दस रुपए मेरी इनकम हो गई। अगले महीने नहीं पहुंचा, अगेन मेरी दस रुपए इनकम हो गई। इस तरीके से आप अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं। और जो आपके शेयर का प्राइस है, सपोज करते हैं दो महीने तक आपका स्टॉक 550 नहीं पहुंचा, ना ही ज्यादा टूटा, जहां है वहीं पे खड़ा रह गया, फिर भी बिकॉज दो महीने तक सपोज करते हैं कि बैक टू बैक आपने दस दस रुपए का प्रीमियम कलेक्ट कर लिया, तो जो आपकी इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस थी वो कम हो गई ना बीस रुपए से। समझा? चलो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। अब हम ये समझ लेते हैं कि एसबीआई का डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में क्या होगा। मतलब जो हमने कॉल सेल कर रखा है उसका हमें क्या करना होगा, स्टॉक का क्या करना होगा, इसे एकदम सिंपल करके क्लियर कर देते हैं। पहला सिनेरियो हमारे पास क्या होता है कि एसबीआई या तो 550 तक पहुंच चुका है या 560 या फिर 570, मतलब अपने टारगेट रिटर्न्स के ऊपर पहुंच चुका है। नॉर्मली भी अगर मेरे पास स्टॉक होते और स्टॉक अपने टारगेट तक पहुंच जाता तो हम स्टॉक का क्या करते हैं, प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, यानी कि स्टॉक को सेल कर देते हैं। तो हमें यहां पे एसबीआई को सेल करना पड़ेगा। कॉल ऑप्शन जो हमने यहां पे सेल कर रखा है उसे भी नलीफाई करना है, बाय करना पड़ेगा। अगर मंथ के एंड तक हुआ तो कम प्रीमियम होगा। सपोज करते हैं आपकी इस covered call की strategy को अप्लाई करते ही एक दो हफ्ते में आप टारगेट तक पहुंच गए, तो जो भी प्रीमियम चल रहा हो उसको आपको बाय करना है, कंप्लीट ट्रेड को बंद करना है, आराम से आप प्रॉफिट में निकल गए हो, आपके लिए मेजर बम्पर प्रॉफिट इस सिनेरियो में हो चुका होगा। सेकेंड सिनेरियो क्या हो सकता है, सपोज करते हैं स्टॉक का प्राइस बढ़ा पर 530 या फिर 520 तक ही पहुंचा, मतलब अपने टारगेट रिटर्न्स तक नहीं पहुंचा। फिर हमें क्या करना है, अगर आपको लगता है कि एसबीआई के स्टॉक में अभी भी दम है, अगले महीने भी इसमें बढ़ने के टारगेट है और बढ़ सकता है, स्टॉक को आप आराम से होल्ड कर जाओगे। नॉर्मली भी तो आप यही करते ना, स्टॉक जो आपके पास पड़ा था आपके टारगेट तक नहीं पहुंचा, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, तो आराम से आप अपने स्टॉक को होल्ड कर लोगे।
ऑप्शंस का क्या करेंगे? इस महीने का जो आपने सेल किया था वो ऑप्शन तो जीरो हो चुका होगा, पूरा दस रुपए आपकी कमाई हो चुकी है और नेक्स्ट मंथ के ऑप्शन आप वापस से सेल कर दोगे सेम लेवल का। अगेन आप सेल कर दोगे 550 का, क्योंकि 550 तो है आपका टारगेट। सपोज आपको लगता है कि नहीं अब तो मेरा टारगेट बढ़ गया है, अब मुझे 580 का सेल करना है, तो वो भी आप कर सकते हैं, पर नॉर्मल सिनेरियो में बेस्ट केस सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए आपको 550 का वापस से कॉल सेल कर लेना है और 10, 12, 15 रुपए जो भी उसका प्रीमियम होगा वो वापस से आपकी इनकम हो जाएगी। अब क्या नेक्स्ट महीने टारगेट होगा नहीं होगा, फिर आप वापस से स्टेबल पे ध्यान लगा सकते हैं। थर्ड सिनेरियो क्या होगा, सपोज करते हैं आपका स्टॉक 500 का 500 के आसपास ही रह गया, फिर क्या करेंगे? ऑब्वियसली हम अपने स्टॉक को होल्ड कर जाएंगे और वापस से सेल कर लेंगे नेक्स्ट मंथ का कॉल। इसको हम टेक्निकली बात करते हैं रोल ओवर भी। अगेन हम कॉल को सेल करेंगे और हमारी वापस से इनकम हो जाएगी। कॉल सेल ऑब्वियसली हम नॉर्मल सिनेरियो में फाइव फिफ्टी रुपीज का ही करेंगे और बाय the way इस मंथ आपकी दस रुपए पंद्रह सौ शेयर के हिसाब से यानी कि पंद्रह हजार रुपए की इनकम घर बैठे हो चुकी है। नॉर्मल सिनेरियो में अगर आपके पास स्टॉक रहता और आपने कॉल को सेल नहीं किया होता तो आपको कुछ भी फायदा नहीं हुआ, पर covered call की strategy में अगर आपका स्टॉक वहीं का वहीं भी रह गया फिर भी आपको दस रुपए की इनकम हो चुकी है। नेक्स्ट सिनेरियो, स्टॉक आपका यहां पे स्टॉप लॉस सेट नहीं किया पर थोड़ा सा डाउन है, 490 सपोज करते हैं कि चले गया, स्टॉप लॉस सेट नहीं हुआ पर चले गया नीचे, क्या कर सकते हैं? वापस से आपको अपने स्टॉक को चुपचाप होल्ड करना है और वापस से सेल कर देना है कॉल को। यानी कि इस सिनेरियो में भी आपकी दस रुपए की प्रॉफिट हो चुकी है। और अगर इस कंप्लीट ट्रेड की बात करें, दस रुपए का आपका प्रॉफिट हुआ, दस रुपए आपका स्टॉक डाउन है, यानी कि आप अभी भी इवन दो आपका स्टॉक टूट गया है, नो प्रॉफिट नो लॉस में खड़े हो बिकॉज आपने covered call कर दिया था। लास्ट सिनेरियो, सपोज करते हैं आपका स्टॉक में स्टॉप लॉस था फोर एट्टी रुपीज का, जो आपका स्टॉप लॉस का एरिया था। अब क्या करना है भैया, हमारा स्टॉप लॉस का एरिया था 480, वहां तक स्टॉक पहुंच गया है। देखिए अगर आपको लग रहा है कि ये फाइनल एरिया है, वैसे अब आपके लिए ना एक्चुअल स्टॉप लॉस 480 की जगह 470 होना चाहिए क्योंकि दस रुपए का प्रीमियम आप ऑलरेडी खा चुके हो। अगर ये पहला मंथ है जहां पे आपका स्टॉक स्टॉप लॉस के पास में है, बहुत ज्यादा नीचे नहीं गया है पर स्टॉप लॉस के पास में है और आपको अभी भी इस स्टॉक में कॉन्फिडेंस है, तो आप अगेन अभी भी इस स्टॉक को होल्ड कर सकते हो क्योंकि आपको वापस से अगले महीने का कॉल सेल करना है और कॉल सेल करते ही आपकी वापस से इनकम हो जाएगी और आपकी कॉस्ट प्राइस कम होते जा रही है। अगर आपको लगता है कि नहीं ये तो एकदम फॉलिंग नाइफ बन चुका है, कुछ नेगेटिव न्यूज आ गई है, तो जो नॉर्मल सिनेरियो में सपोज करते हैं आपने covered call की strategy नहीं लगाई, नॉर्मली भी अगर स्टॉक टूट गया है तो आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया है, तो स्टॉप लॉस हिट हो गया तो आपको स्टॉप लॉस के हिसाब से एग्जिट लेनी पड़ेगी। एटलीस्ट सेकेंड सिनेरियो में भी आपको कॉल सेल करने के कारण लॉस तो थोड़ा कम हुआ ना, एटलीस्ट दस रुपए का तो कम लॉस हुआ बिकॉज यहाँ पे आपने कॉल सेल कर रखा था। ये आ गए हमारे पास पांचों सिनेरियो जो आपके लिए मैंने क्लियर कर दिए हैं। अभी आपको देख के लग सकता है कि यार ये strategy एकदम जादुई है, हमें हमेशा यूज करनी चाहिए। पर एक चीज समझिएगा, हर strategy के कुछ पॉजिटिव्स होते हैं, कुछ नेगेटिव्स होते हैं, और साथ में हमें यह भी समझना होता है कि कौन से स्टॉक्स में हमें ये strategy को यूज करना है। उसके लिए अब हम चलते हैं सेकेंड पार्ट में, जो हम सबसे पहले पॉजिटिव से शुरू करेंगे। पर अगर अभी तक आपके पास या किसी भी फैमिली मेंबर के पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे। इवन प्राइवेट चैनल जहां पे आपको एडिशनल एजुकेशन दी जाती है, उसके पार्ट बनने का फॉर्म का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं करी या फिर secret of money making batch को आप लेना चाहते हैं, हर एक चीज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए चलते हैं पॉजिटिव्स के ऊपर। सबसे पहला पॉजिटिव, अगर आपका स्टॉक जब तक टारगेट तक नहीं पहुंचता एटलीस्ट आपको रेगुलर इनकम तो देता ही जाएगा। सेकंड, आपने ऐसा कोई एडिशनल रिस्क नहीं लिए, पोर्टफोलियो तो आपके पास अपने आप ही था, आपने तो जस्ट अपनी एडिशनल इनकम कमाने के लिए कॉल सेल कर दिया without taking substantial amount of additional risk. Usually हमें क्या कहते हैं, ऑप्शंस बाय करना है, ऑप्शन सेल्स करना है, ऑप्शन में काम करना है, तो आपका रिस्क बहुत हाई होगा। पर इस strategy में एज सच आपने कुछ भी एडिशनल रिस्क नहीं लिए, क्योंकि पोर्टफोलियो तो चाहे आप ये ऑप्शन को सेल करते या नहीं करते, वो तो ऑलरेडी आपके पास था ही सही। अगर आपके पास, ध्यान से समझिएगा, जब तक आपका टारगेट मीट नहीं होता आप आराम से रोल ओवर कर सकते हो और आराम से अपनी रेगुलर इनकम कमा सकते हो। सपोज करते हैं स्टॉक पहले चार सिनेरियो जो हमने डिस्कस करे थे, थोड़ा सा टूट जाए, वहीं पे रुक जाए, थोड़ा सा बढ़ जाए, टारगेट तक ना पहुंचे, तब तक आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है। ये strategy मेरे लिए सबसे फेवरेट रहती है लार्ज कैप स्टॉक्स में, और वो भी क्वालिटी होने चाहिए, रिजल्ट्स अच्छे होने चाहिए, प्लस वो अपने सपोर्ट पे होने चाहिए। मैं यूजुअली, देखिए आप चाहो तो ब्रेकआउट पे भी यूज कर सकते हो, पर मैं बिकॉज इसको बहुत ज्यादा यूज करता हूं लार्ज कैप स्टॉक्स में, इसलिए मैं इसको यूज करता हूं जब भी अपना स्टॉक अपने सपोर्ट के पास होता है। अगर आपका लार्ज कैप स्टॉक्स है जो मेजॉरिटी सपोर्ट पे है, क्वालिटी अच्छी है, वहां पे आप covered call की strategy काफी अच्छी तरीके से यूज करते हैं। मैं पर्सनली इसी चीज के लिए इस कंप्लीट strategy को यूज करता हूं। फाइनली, बिकॉज आपके पास आपके पोर्टफोलियो में शेयर्स यानी कि स्टॉक्स ऑलरेडी पड़े हैं, जरूरत पड़े तो आप अपने स्टॉक को एज अ मार्जिन भी दे सकते हैं और आपके मार्जिन की रिक्वायरमेंट काफी कम होने वाली है इस strategy में।
नेक्स्ट चलते हैं नेगेटिव्स के ऊपर। पॉजिटिव है तो कुछ ना कुछ नेगेटिव्स तो होंगे ही सही। पहला नेगेटिव, हमें डर लगता है कि अनंत सपोज करते हैं जो हमारा अंडरलाइंग एसेट था, इस सिनेरियो में था फॉर एग्जांपल एसबीआई, वही अगर बहुत ज्यादा टूट गया तो मैं तो ये कहता हूं आपने covered call की strategy नहीं लगाई, फिर भी तो एसबीआई टूट सकता है, आपका स्टॉप लॉस सेट हो सकता है ना, तो यहां पे भी उस स्टॉप लॉस को ले लीजिएगा। ये हमारे दिमाग में एक मेंटल ब्लॉक होता है कि भाई प्राइस टूट गया तो क्या, प्राइस तो किसी भी अंडरलाइंग एसेट का टूट सकता है, वहां पे आपका स्टॉप लॉस सेट हो सकता है। सेकंड, भाई यहां पे तो मेरी अपसाइड अनलिमिटेड नहीं रही ना, लिमिट हो गई। ऐसे तो मैंने अगर एसबीआई का स्टॉक बाय किया था वो आठ सौ रुपए भी हो सकता था, पर आप मुझे बताइए जिस समय आप ट्रेडिंग करते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हैं, इवन पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं, कब होता है कि आप 100, 200, 500 परसेंट किसी भी सिंगल स्टॉक में इमीडिएटली लेने की कोशिश करते हैं, वो भी लार्ज कैप स्टॉक में। यूजुअली अगर आपका टारगेट 550 का था तो 550 में चाहे वो स्टॉक को जाना हो 600, आप तो बेच के निकल लेते ना। तो इस मेंटल ब्लॉक को थोड़ा सा हटा दीजिए। मुझे पता है ये इसकी लिमिटेशंस है, पर लिमिटेशन अगर आप सोचेंगे तो है, और अगर प्रॉपरली समझने की कोशिश करेंगे तो आपको लगेगा कि इतनी बड़ी लिमिटेशन भी नहीं है। फाइनल, सपोज करते हैं मैंने स्टॉक को बाय किया 500 पे, अगले दिन वो 550 हो गया, तो अननेसेसरी मेरे कॉल का भी प्राइस बढ़ जाएगा और मेरा जो प्रॉफिट हो सकता था वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। ये बात मैंने मान ली बिल्कुल। अगर आपके बाय करते ही इमीडिएटली आपके स्टॉक का प्राइस बढ़ गया है एक दिन में, दो दिन में, पांच दिन में, और अभी तक ऑप्शन का प्रीमियम गला यानी कि आपकी जेब में आया नहीं है, तो आपका प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाएगा। पर कितना रेयरली होता है ऐसा, आप ही दिल पे हाथ लगा के बताइएगा मुझे, कितनी बार होता है ऐसा कि आपने एक स्टॉक को बाय किया और इमीडिएटली अगले दिन ही वो स्टॉक 10% बढ़ गया हो। हो सकता है, पर लार्ज कैप स्टॉक है और वो इमीडिएटली 10% बढ़ गया हो, रेयरली होता है। तो कुछ पाने के लिए कुछ तो हमें खोना पड़ेगा, रेगुलर इनकम के लिए कभी-कभी वन ऑफ चांसेस हमें मानने पड़ेंगे। तो ये हो गई है हमारी कंप्लीट covered call की strategy. आप आराम से स्टॉक्स में अप्लाई कर सकते हैं, इंडेक्स में अप्लाई करना हो तो क्या हुआ, जो आपके इंडेक्स का लॉट है उतना आपके पास इंडेक्स होना चाहिए एसेट्स में, और उसके अगेंस्ट में आप इंडेक्स के कॉल बेच सकते हैं। कई बार आप इंडेक्स की जगह म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो को ऑलमोस्ट सेम अमाउंट के बेस मानते हुए भी covered call की strategy को यूज कर सकते हैं। एक बार ना अगर आपको strategy का वीडियो अभी तक नहीं समझ आया तो वापस से देख लीजिएगा। कई बार हम बिल्कुल बिगनर होते हैं तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है किसी भी strategy को समझने के लिए। घर बैठ के एटलीस्ट 5 से 10 स्टॉक में लाइव डेमो करने की कोशिश करिएगा कि भाई ये strategy हम अप्लाई कैसे करेंगे, बहुत मजा आएगा। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। हैप्पी लर्निंग, लाइक कर दीजिएगा, स्पेशल एफर्ट्स जा रहे हैं ऐसे डिटेल वीडियो बनाने में, and I will see you very soon. 5 videos आ चुके हैं, ये छठा वीडियो हो गया है, 6 वीडियोस ऑप्शंस की सीरीज के आपको ऑलरेडी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल चुके हैं। एंड मेरी बात का विश्वास करिए, किसी भी पेड सीरीज से बेटर आपको ये फ्री सीरीज मिलने वाली है। See you very soon.